परंपरा के प्रभाग में। यस्मात् धर्ममयी Geeta सर्वज्ञान प्रयोजिका सर्वशास्त्रमयी Geeta तस्मात् Geeta विशिष्यते। Geeta निस्संदेह एक अद्वितीय ग्रंथ है जो भौतिक और आध्यात्मिक दोनों ही क्षेत्रों में मनुष्य के ज्ञान चक्षुओं को उन्मीलित करता है, खोलता है। समग्रतः दोनों ही क्षेत्रों में उत्कृष्टता प्राप्त करने में इस ग्रंथ की अद्वितीयता से पूरा विश्व परिचित है। Geeta में निहित कृष्ण के उपदेशों को प्राप्त कर Arjuna को परम ज्ञान की प्राप्ति जिस तरह होती है, उस परम ज्ञान का अंश मात्र भी हम यदि जीवन में समझ सकें और तदनुरूप जीवन जी सकें, उसी उद्देश्य के साथ Bhartiya Gyan Parampara में प्रेरणा स्वरूपा श्रीमद्भगवद्गीता नाम की श्रृंखला के चतुर्थ सोपान को लेकर मैं उपस्थित हूं नारायण दत्त मिश्र। इस श्रृंखला में आज बात सप्तम और अष्टम अध्यायों की। जैसा कि हम जानते ही हैं कि Bhagavad-Gita के कुल 700 श्लोक हैं और इसके सप्तम अध्याय में श्लोकों की संख्या 30 है और इस अध्याय का नामांतर या दूसरा नाम है ज्ञान विज्ञान योग। इसलिए इस अध्याय का आरंभ किस श्लोक से होता है, पहले हम यह शुद्ध उच्चारण की दृष्टि से जान लेते हैं। मय्या सक्त मनाः पार्थ योगम युंजन मदाश्रयः असंशयम समग्रम माम यथा ज्ञास्यसि तच्छृणु। और अब बात हमारे आज के दूसरे अध्याय की, अर्थात अष्टम अध्याय की। यहाँ श्लोकों की कुल संख्या है 28 और इस अध्याय का दूसरा नाम है अक्षर ब्रह्म योग। इस अध्याय में ब्रह्म के स्वरूप पर Arjuna के गूढ़ प्रश्न और इस संबंध में कृष्ण के अत्यंत सहज और सुलझे उत्तर उस अनिर्वचनीय ब्रह्म के अक्षरत्व का प्रतिपादन करते हैं और हमें उस परम शक्ति के स्वरूप के बारे में बतलाते हैं। यहाँ एक विशेष श्लोक हम इस संबंध में जान लेते हैं। वेदेषु यज्ञेषु तपःसु चैव दानेषु यत्पुण्यफलं प्रदिष्टम् अत्येति तत्सर्वमिदं विदित्वा योगी परम स्थानमुपैति चाद्यम्। अर्थात योगी ब्रह्म स्वरूप को जानकर वेदाध्ययन, यज्ञ, तप और दान करने में प्राप्यमान पुण्य फल से कहीं अधिक पुण्य प्राप्त कर परम स्थान को प्राप्त होता है। समग्रता से देखें तो Geeta के नौवें अध्याय में भगवान कृष्ण ने भक्ति योग की अद्वितीयता और भक्ति के विभिन्न रूपों का वर्णन किया है। इसमें उन्होंने सच्ची भक्ति के लक्षण और भक्ति में समर्पण की महत्ता पर विशेष चर्चा की है। दसवें अध्याय में भगवान कृष्ण ने अपनी विभूतियों का वर्णन किया है और इसमें भगवान की अद्भुत शक्तियों और सृष्टि के उत्पत्ति के बारे में भी बतलाया गया है। और क्या है विशेष जीवन के सूत्र इन अध्यायों में, यह जान लेते हैं अपने अतिथि विशेष से।
सप्तम अध्याय में श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि सैकड़ों लोगों में कई लोग हैं जो सिद्ध पुरुष बनते हैं, उनमें भी कई हैं जो स्थूल और सूक्ष्म का अंतर समझते हुए श्री कृष्ण के तत्व तक पहुंच पाते हैं। और श्री कृष्ण अपना तत्व के बारे में बोलते हुए कहते हैं कि वेदों का जो मूल ध्वनि ओंकार है वो उनका प्रतीक है, जो बुद्धिमताम की बुद्धि है वो उनका स्वरूप है। जो इंसान ये समझता है वो माया जगत से पार होकर असली सत्य तक पहुंच पाता है। अष्टम अध्याय में श्री कृष्ण अर्जुन को क्षर और अक्षर का अंतर समझाते हुए बोलते हैं कि भूत जगत क्षर है और आध्यात्मिक अक्षर है। जो आध्यात्मिक जगत को अपना जिंदगी में लाते हैं वही श्री कृष्ण के परमधाम तक पहुंच पाते हैं।
और अब अंत में क्रम है इन अध्यायों से संबद्ध Bhagavad-Gita सार और कवि सुशील की काव्यगत शैली के सन्निवेश का। तो अध्यायशः सार तत्व को हम जान लेते हैं। ताप तेज तप नभ जल गुणमय, सकल सृष्टि में मैं हूं व्याप्त, मुझको भजते भक्त सदा जो कर लेते वे मुझको प्राप्त। अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी आर्त भक्त करते गुणगान, मेरे अति प्रिय ज्ञानी जन हैं तत्व सहित रखते हैं ज्ञान। कहा कृष्ण ने प्रिय अर्जुन से, जपते जो अविरल हरिनाम, वे सब जन निश्चित जाते हैं दिव्य रूप धर हरि के धाम। सकल नाम अक्षर ओम अक्षर है, योगी जन को है यह ज्ञान, जपते रहते ओम सदा वे, करते दिव्य रश्मि रसपान। तो आज हमने जाना श्रीमद्भगवद्गीता की श्रृंखला में सप्तम और अष्टम अध्यायों की विशेषताओं के बारे में, और हम इसके बाद जानेंगे नवम अध्याय और दशम अध्याय की विशेषताओं के बारे में अपने अगले अंक में। तब तक के लिए दीजिए हमें अनुमति। नमस्कार।